Hello everyone, welcome to my channel sociology with shivani. आज का हमारा टॉपिक जॉर्ज हेर्बर्ट मीड का प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद सिद्धांत है। मीड अमेरिका के शिकागो वैचारिक परंपरा के एक अग्रणी विद्वान थे। उन्होंने समाजशास्त्र के क्षेत्र में एक नई परंपरा की बुनियाद रखी। इन्हें सामाजिक व्यवहारवाद वर्ग के रूप में रखा गया। उन्होंने अपनी पुस्तक माइंड सेल्फ एंड सोसाइटी में समाज पर पूर्णतः आधारित अनुभव, मानवीय समूह, भाषा, प्रतीक एवं संप्रेषण, महत्व, भाव द्वारा उत्पन्न प्रतिक्रिया, स्व की प्रतिवर्ती एवं परवर्ती एवं प्रतिवर्ती प्रकृति और क्रिया की व्याख्या की है, जिसको उन्होंने अपना प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद सिद्धांत के रूप में वर्णित किया है। आते हैं मीड के थ्योरी पे। जॉर्ज हेर्बर्ट मीड ने प्रतीकात्मक अंतःक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन निम्न चार अवस्थाओं के आधार पर किया है और उनके सिद्धांत का मेन केंद्र बिंदु स्व रहा है, यानी स्व जो व्यक्ति का जन्म के उपरांत उसका जो विशुद्ध रूप होता है, यानी सावयव का विशुद्ध रूप होता है, उसे ही उन्होंने स्व की अवधारणा में दिया है। हर जॉर्ज हेर्बर्ट मीड का स्व, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा स्व बड़ा है तो इसको मैं डिटेल में बताऊंगी, क्योंकि पूरा उनका जो थ्योरी है वो स्व पे ही केंद्रित है। मीड ने प्रतीकात्मक अंतःक्रिया सिद्धांत के केंद्र बिंदु स्व है। स्व जन्मोपरांत सर्वथा विशुद्ध अवस्था में होता है। इस समय मात्र जब जब इस समय स्व मात्र जब जब बालक का जन्म होता है या शिशु का जन्म होता है तो जिस अवस्था में वह होता है वो स्व की विशुद्ध अवस्था बोला जाता है उसको, जिसमें व्यक्ति सहज वृत्ति और आवेश से युक्त होता है। नवजात शिशु को सुई, जैसे नवजात शिशु को सुई चुभने पर वह रोता है, किंतु माता के स्तनपान करते उसका रुदन शांत हो जाता है, अर्थात माँ के स्तनपान करने से उसको उसके कष्ट से मुक्ति मिल जाती है। जब स्व का पर्याप्त समाजीकरण हो जाता है तब वह स्वयं स्वयं को पास पड़ोस, गांव, नगर, जाति, नातेदारी, शिक्षा आदि के समझने लगता है एवं स्व का ज्ञान दूसरे व्यक्ति की भूमिकाओं को ग्रहण करने से ही होता है। मीड ने इस दूसरे व्यक्ति को सामान्यीकृत अन्य कहा है और जो पहले वाले सेक्शन में था जिसमें माता पिता या पारिवारिक लोग आते हैं उनको मीड ने विशिष्टीकृत अन्य कहा है। मीड के मीड ये पहली अवस्था थी। मीड में स्व की अवस्था में उन्होंने दो अवस्था में उसको बांटा है। पहला है प्रथम अवस्था है, मैं स्वयं मैं की अवस्था, मैं सावयव शरीर का विशुद्ध रूप होता है जिसमें मौलिक आवेग होते हैं, जिसका समाज में कोई संबंध नहीं होता है और जो मनमाने तरीके से सामाजिक क्रियाएं करते हैं। मैं की अवस्था मैं की अवस्था में स्व मैं की अवस्था में स्व के लिए समाज की बातें सर्वथा अर्थहीन होती है। अर्थात जब व्यक्ति जब शिशु बालक शिशु होता है तो उसे समाज की कोई भी बातें समझ में नहीं आती हैं, उसे सिर्फ और सिर्फ अपनी माँ और जो पारिवारिक लोग हैं उनके उनके ही बातें समझ में आती हैं। दूसरी अवस्था में मुझे या मेरा, दूसरों के प्रति स्व जब अपनी अभिवृत्तियाँ संगठित हो जाती हैं, इस अवस्था में स्व दूसरों से सीखता है और वो दूसरों की चीज़ें, वस्तुओं, मूल्यों, मानकों, भूमिकाओं आदि को मेरी बना लेता है। अर्थात जब धीरे धीरे उसका स्व का विकास होता है तो जब हम जब बालक बाह्य जगत के संपर्क में आता है तो वो अनुकरण, अभिवृत्ति या फिर अनु भूमिकाओं के निर्वहन द्वारा स्व को सीखने लगता है। स्व की कुछ अंतक्रियाएँ होती हैं। सेकंड स्टेज पर हम आते हैं स्व की अंतक्रिया, क्योंकि संचार प्रक्रिया के द्वारा एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की भूमिका को स्वयं ग्रहण करता है, जिससे स्व की प्रत्येक सूची का आकार निरंतर बढ़ता चला जाता है। अर्थात इस अवस्था में मीड ये कहना चाहते हैं कि जब स्व का आई और मी का स्टेज जब डेवलप हो जाता है तो हम क्या करते हैं, अंतःक्रिया करते हैं। मतलब जब तक हम सोसाइटी में किसी से बातचीत नहीं करेंगे, संपर्क नहीं करेंगे, संप्रेषण नहीं करेंगे, तब तक हमारे स्व का स्व का नहीं, स्व आगे नहीं बढ़ सकता है। तीसरी अवस्था है स्व का विकास, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको उन्होंने गेम स्टेज और प्ले स्टेज भी कहा है। अर्थात स्व का विकास कई विधियों से होता है, जिसमें उन्होंने पहली विधि बताई, दो वर्ष की आयु का बालक खेल कूद की पूर्व अवस्था में होता है। बालक इस अवस्था में प्रतीक अर्थ नहीं समझ पाता है। अर्थात शिशु जब होता है तो वो सिर्फ और सिर्फ रोना, हंसना और माँ या फिर अपने बहुत ही निजी संपर्क में लोगों को ही समझता है। लेकिन जैसे ही वो दो साल से बड़ा होता है तो उसे उस प्रतीकों का अर्थ समझ आने लगता है, जस्ट लाइक दूध, रोटी का उसको अर्थ समझ में आने लगता है, उसको भूख का भी अर्थ समझ में आने लगता है। तो फिर हम दो वर्ष से अधिक उम्र के बालक को बताने लगता है। आप देखेंगे बच्चे बच्चे खेल खेल में घर मतलब भूमिका ग्रहण लेने लगते हैं, मतलब खेल खेल में सीखने लगते हैं, एक दूसरे की बातें बोलने लगते हैं, एक दूसरे के फादर मदर का रोल करने लगते हैं, गुड़िया घर घर, ये सारे चीज़ें होती हैं। तो उसमें क्या करते हैं, वो अपने दूसरे उपरांत भावनाओं की नकल करने लगते हैं, मतलब एज ए प्ले करने लगते हैं, गेम के गेम स्टेज से प्ले स्टेज में आ जाते हैं, जिसकी अवस्था के फलस्वरूप बालक निरंतर अपने स्व का विकास करते हुए समाज के मूल्य, मानक भूमिका आदि को ग्रहण करने लगता है। अर्थात वो अब समझने लगता है कि हमें कैसे समाज में, अब जैसे उसकी माँ का जो रोल है, उसके फादर का जो रोल है, और फिर वो अपने रोल को उन्हीं के अनुसार अनुकूलित करने लगता है और अपने जेंडर के अकॉर्डिंग उसको डेवलप करने लगता है। यहीं पे उन्होंने भूमिका ग्रहण सिद्धांत का भी प्रतिपादन किया है, जिसका सामान्य अर्थ है कि हम दूसरों की, दूसरों को देखकर उनकी भूमिकाओं को ग्रहण करते हैं और अपने मैं से मेरा यानी मुझे का विकास करते हैं। फोर्थ अवस्था है प्रतीकात्मक अर्थ। प्रतीकात्मक अर्थ संकेत से संबंधित है। एक विशिष्ट संकेत का अर्थ समाज के सभी सदस्य एक समान लेते हैं, अर्थात समान अर्थ होने पर प्रयोग के संसार होने लगता है। इसलिए मीड ने दर्शाया है कि व्यक्ति की संपूर्ण अंतःक्रिया प्रतीकों के माध्यम से ही होती है। कहने का मतलब यही है कि जब एक प्रतीक सभी चीज़ों को डोनेट करने लगता है, मतलब एक अगर प्रतीक चिन्ह संकेत यूनिवर्सल हो जाता है या एक समुदाय के लोग या समाज के लोग उसको स्वीकृति दे देते हैं, तो वो एक एक सिंबल बन जाता है। जैसे विवाह मान लीजिए या सिंदूर लगाना, मंगलसूत्र, ये सामाजिक स्वीकृति है जिसको उन्होंने मीड ने प्रतीकात्मक अर्थ के रूप में निहित किया। यही उनके प्रतीकात्मक सिद्धांत का केंद्र बिंदु और उनकी चार अवस्थाएँ थी जिस पे, जिसके आधार पर उन्होंने व्यक्ति के डेवलपमेंट एवं विकास एवं प्रतीकात्मक अंतःक्रिया सिद्धांत को संबोधित किया है। Thank you.